Hey guys, welcome back to the channel super ideas. Super ideas में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, कर्नाटक में नई गाइडलाइंस आई हैं 19 जनवरी तक, जो कि WEEKEND CURFEW भी लगाया गया है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरी अपडेट देने वाली हूं। अगर आप कर्नाटक आ रही हैं तो क्या गाइडलाइंस है, आरटीपीसीआर रिपोर्ट लेकर आनी है या नहीं, या फिर कोविड वैक्सीन का सर्टिफिकेट से काम चल जाएगा, WEEKEND CURFEW किन किन चीजों पर पाबंदियां रहेंगी, बसें जो है मेट्रो चलेंगी कि नहीं चलेंगी, पूरी अपडेट आप लोगों को मैं बताने वाली हूँ। इससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं, चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड की जाती है उसकी नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। कर्नाटक में जो कोविड नाइन्टीन है उसके मामलों की संख्या तेजी से बढ़ रही है और उसी को देखते हुए ही शुक्रवार को 19 जनवरी तक WEEKEND CURFEW लगा दिया गया है। तो कल ये गाइडेंस आई है, तो फ्राइडे जो है शुक्रवार को रात 10 बजे से सोमवार को सुबह 6 बजे के बीच जो आवाजाही है उसको प्रतिबंधित कर दिया गया है, उसको बंद कर दिया गया है। अब केवल आवश्यक सेवाएं जो हैं उनको ही अनुमति दी जाएगी। सरकार द्वारा विवाह समारोह की अनुमति है, लेकिन कार्यक्रम में 200 से अधिक लोग जो कि खुले स्थान पर हो रहा है, यानी कि अगर कोई आउटडोर एक्टिविटी हो रही है, आउटडोर प्लेस पर अगर आप फंक्शन कर रहे हैं तो वहां पर मैक्सिमम जो लोगों की लिमिट रहेगी वो 200 रहेगी, जबकि आप बंद स्थानों पर कर रहे हैं यानी कि इंडोर है तो इंडोर में 100 लोगों की ही अनुमति रहेगी। सभी प्रतिभागियों को कोविड नाइन्टीन उपयुक्त व्यवहार का कड़ाई से पालन करना चाहिए और सप्ताहांत के दौरान यानी कि वीकेंड जो होगा उसके दौरान केवल टेक अवे और होम डिलीवरी ही होगी, आपको डाइन इन की सुविधा नहीं मिलेगी रेस्टोरेंट, होटल या फिर भोजनालयों में। कोविड देखभाल केंद्रों के रूप में कार्य करने के लिए होटलों की पहचान करेगा कर्नाटक स्वास्थ्य विभाग का कहना है। और क्योंकि ट्रेनों की आवाजाही और हवाई यात्रा की अनुमति है, अभी ट्रेन भी चल रही है, फ्लाइट्स भी चल रही हैं, तो यात्रियों की सुविधा के लिए जो सार्वजनिक परिवहन है या निजी वाहन है और हवाई अड्डों, रेलवे स्टेशनों और बस टर्मिनल, स्टॉप स्टैंड से आने जाने की अनुमति दी जाएगी। हालांकि आपको वैध यात्रा दस्तावेज या टिकट जो है मांगे जाने पर दिखाना पड़ सकता है। इसी तरह इसी बीच जो बेंगलोर की मेट्रोपॉलिटन ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन ने शहर में अगले दो वीकेंड यानी कि 8 और 9 जनवरी और 15 और 16 जनवरी के लिए बस सेवाओं को आंशिक रूप से निलंबित कर दिया है। केवल आवश्यक सेवा क्षेत्र में जो काम कर रहे हैं उन लोगों को अनुमति होगी और उन लोगों का ऑपरेशंस का जो टाइम होगा वो होगा सुबह 6 बजे से रात के 10 बजे तक। बी एम, बी एम आर सी एल यानी कि बैंगलोर मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने एक बयान में ये भी कहा है कि जो बैंगलोर मेट्रो ट्रेनें हैं, क्योंकि WEEKEND CURFEW रहेगा तो संशोधित समय के साथ चलेंगी। कर्फ्यू लागू होने पर शनिवार और रविवार को सुबह 8 बजे से रात के 9 बजे तक ही ट्रेनें चलेंगी और ट्रेनों की फ्रीक्वेंसी हर 20 मिनट में एक तक बढ़ाई जाएगी।
अन्य दिनों जो चलती है वो सुबह पाँच बजे से ग्यारह बजे तक जो चलती है वही चलेगी, शुक्रवार को छोड़कर, क्योंकि शुक्रवार को रात दस बजे से कोविड कर्फ्यू शुरू हो जाएगा, WEEKEND CURFEW, तो शुक्रवार को रात दस बजे ही बंद हो जाएंगी। कर्नाटक राज्य सड़क परिवहन निगम भी जो WEEKEND CURFEW है इसके दौरान अपनी सेवाओं को कम करेगा। और अगर आप आ रहे हैं कर्नाटक, बेंगलोर अगर आप आ रहे हैं तो आपको कोविड वैक्सीन की दोनों सर्टिफिकेट आपके पास होने चाहिए, दो डोज आपको लग चुकी हो, या फिर आपके पास आरटीपीसीआर नेगेटिव रिपोर्ट होनी चाहिए। हालांकि ये रूल अप्लाई नहीं होता है गोवा, केरल और महाराष्ट्र के लिए। अगर आप गोवा, केरल और महाराष्ट्र से कर्नाटक आ रहे हैं तो आपको टीकाकरण की स्थिति की परवाह किए बिना, यानी कि आपने चाहे वैक्सीन ली हो नहीं ली हो, एक लगवाई हो दो लगवाई हो, हर केस में आपको आरटीपीसीआर रिपोर्ट लेकर आनी होगी। रात के समय की सेवाएं ऑनलाइन बुकिंग के आधार पर ही तय की जाएंगी। सरकार द्वारा जारी दिशा निर्देश भोजन, किराने का सामान, फल और सब्जियां, मांस और मछली, डेयरी और दूध बूथ, पशु चारा बेचने वाली दुकानों को कार्य करने की अनुमति देंगे। स्ट्रीट वेंडर को भी वीकेंड पर काम करने की इजाजत होगी, तो स्ट्रीट वेंडर्स WEEKEND CURFEW के दौरान काम कर सकते हैं और सार्वजनिक वितरण प्रणाली की दुकानों को भी कार्य करने की अनुमति होगी। सभी वस्तुओं की होम डिलीवरी हो सकेगी वीकेंड पर ट्वेंटी फोर क्रॉस सेवन। तो ये है दोस्तों कुछ गाइडलाइंस कर्नाटक की जो कि अभी चेंज हुई हैं। और इसके अलावा मरीजों और उनके परिचारकों या फिर आपातकालीन आवश्यकता वाले व्यक्तियों और टीकाकरण जो लेने जा रहे हैं, वैक्सीन लेने जा रहे हैं, उनको अपने आईडी प्रूफ दिखाने होंगे, तो उनको भी अनुमति होगी। वीकेंड के दौरान आईटी सहित उद्योगों को कर्फ्यू के प्रतिबंधों से छूट दी जाएगी और कर्मचारियों को उनके संगठनों द्वारा जारी वैध आईडी प्रूफ प्रस्तुत करने की अनुमति होगी। इस बीच सभी राज्य और केंद्र सरकार के कार्यालय और उनके स्वायत्त निकाय, निगम आदि जो आपातकालीन सेवाओं, आवश्यक सेवाओं और कोविड नाइन्टीन नियंत्रण और प्रबंधन करते हुए से निपटते हैं, पूरी तरीके से कार्यात्मक होंगे और उसी के अधिकारियों या कर्मियों को अप्रतिबंधित आवाजाही की अनुमति दी जाएगी। राज्य ने, सरकार ने राज्य भर के सभी सार्वजनिक जो पार्क हैं उनको भी बंद करने का फैसला लिया है। तो ये कोविड की गाइडलाइंस थी जहां पर मैंने आप लोगों को बता दिया कि कर्नाटक में WEEKEND CURFEW लागू हो गया है, साथ ही किन चीजों पर पाबंदियां हैं, किन चीजों पर नहीं है WEEKEND CURFEW के दौरान, और बस, रेल, फ्लाइट्स जो है और मेट्रो का क्या हाल है वो भी मैंने आपको बता दिया है विद टाइमिंग। और अगर आप कर्नाटक आ रहे हैं तो क्या गाइडलाइंस है वो भी हमने इस वीडियो में डिस्कस करने की पूरी कोशिश की है। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक बने रहिए चैनल पर। आप हमें फॉलो कर सकते हैं सोशल मीडिया पर भी, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और अगर अभी तक भी आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड की जाती है उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे। Thank you so much, bye bye, take care.